तो यह हमने मेंन स्टेंड का भी काम करवा के ले लिया था साथ ही साथ में दोनों ब्लेक कलर पाडर कोटिंग होने के बाद में बहुत ही अच्छा लूकार है तो है गाइज वेलकम बेक टो दिया अनदर व्लोग अफ राइड विद एस रवी इस सुराच अना होप यह गाइज आपसोलोटली फाइन तो गाइज आज मा निकला हूँ मेरे बाइक के अंदर एक मेजर मोडिफिकेशन करने के लिए जो है मेरे बाइक के लिए एक मेंस्टै सो गाइज यहां पर आभी मेंस्टैंट जो है वो 502 एक्स में तो बाइडिफॉल्ट आते है लेकिन यहां पर मुझे 502 में नहीं मिल रहे तो जिसके लिए मैं करा रहा हूँ कस्टमाइजेशन अब कस्टमाइजेशन क्यों करा रहा हूँ उसका रीजन है गाइज 502 में जो अग्सास्ट वह आता है बंडा भेली में स्टैंट लगाने के लिए मुझे वह एक्सास्ट को निकालना पड़ेगा तो मैं मॉडिफिकेशन अग्सास्ट का नहीं कराना चाहता हूँ बिकास मुझे फुलिस की तरफ से कोई भी हरस्मेंट नहीं चाहिए इसलिए मैं एक्स चाहता हूँ और साथ में में स्टैंट का भी मज़े लेना चाहता हूँ तो उसी रीजन की वजह से मैं मेरे बाइक के अंदर कस्ट्रमाइज में स्टैंट बनवा रहूं तो चलिए फड़ा-फड़ पहुसते हैं गेराच पे युसूफ भाई के पास में और अपने में स्ट को बनता हुआ देखते है तो बिसिकली अभी युसिवाइज पार्मा बना रहे है में श्रेंट के लिया तो जब रेड़ी होगा कुछ इस टाइप से दिखेगा यह बेसिकली सिक्सिफिफ्टी का है अपना जो में श्रेंट होगा वो ठोड़ा अलग रहे गा जैसे जैसे र क्लाइब कर दो आसे प्रच भार्मा भार्मा प्राजिख के दोड़ा जैसे प्रच करतके जाज उज़ू के में श्रेंट होगा होगा के जाद कि रहे है का डेंट में प्राज जार वेता है झाल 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 तो यह हमने मेंश्टेंड का भी काम करवा के ले लिया ता साथी साथ में तो यह हमने प्रॉपर्ली उसको इंस्टॉल भी कर लिया है उसको पाउडर कोट कराने के बाद में लेकिन पाउडर कोट कराने के पहले मैंने इसको 100% टेस्ट किया है जो मेरा अगर आप लोग ने वो वीडियो ने देख रहेगा तो उपर आई बटन में लिंक आ रहा हुगा तो प्लीज आप लोग चेक कर सकते हो तो उस राइड पर मैंने अच्छे से इस टेंड को चेक किया कि कहीं वो इस टेंड आवास तो नहीं कर रहा है या उसके वज़े से मु नेक्स्ट व्लोग आने वाला है वो क्या है अफकोस जो मैंने क्रेश गार्ड बैट आया है उसके ओपर तो यह जो क्रेश गार्ड की बैट आया है इसको भी मैंने प्रॉपरली वहाँ पर बैट के खड़े होके डिजाइन करवा के लिया था मैं सोचा था पहले कि दोनों की भी व्लोग को साथ में कंबाइन कर दू लेकिन वो कापी लंबा व्लोग हो जाता था इसलिए वालने उसको भी आलग रखा हुआ है तो गाइस वैसे अगर आपको भी आज़सा स्टेंड बनाना होगा या बाईक का कोई भी काम करना होगा तो आप लोग येसु भाई को कॉंटक कर सकते हो जिनों मैं ये स्टेंड बनाया है contact number में आपको मुझे DM करना मैं आपको दे दूगा socially मैंने डाल सकता क्योंकि आपको मालूम है socially डालूगा अगर कोई issue हो गया तो फिर problem हो सकती है तो उससे बैटा रहे करके कि आप मुझे DM करना मैं आपको उनका contact detail provide कर दूगा मुंबई में आपको कहीं पर भी कुछ कराना रहेगा आपका हर बाइक का solution वो करके दे देगे so guys अगर वीडियो पर अब की तक आप बने हुए है तो यह वीडियो लाइक किये हुए बीना मच जाना चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो hit the bell icon to get the instant notification इंस्टाइडी आ रहा हुए उसको follow कर लेना मिलते हैं आपको ऐसे ही किजी वोडिया सी व्लॉग में till then bye bye